Good evening traders, hello everyone, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra trading YouTube channel पे। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर चर्चा करने वाले हैं वो एन ongc share है, जिसका देखिए अभी करंट प्राइस सिक्सटी नाइन रुपीज़ चल रहा है। ठीक है, हम लोग इसके ऊपर विस्तार से चर्चा करेंगे कि होल्ड बाई सेल क्या करना चाहिए, जो आपके लिए बेस्ट है उस सभी चीज़ों पे हम चर्चा करेंगे। तो जो मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें। देखिए मेरे चैनल पे एक गिवअवे भी चल रहा है, आप उसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आई बटन पे मैंने उसका लिंक मेंशन कर दिया है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों जो आज का शेयर है वो ओएनजीसी है, ठीक है, Oil and Natural Gas का शेयर है ये, ठीक है। इसका जो प्राइस चल रहा है सिक्सटी नाइन रुपीज़ चल रहा है अभी। नवंबर बारह को अपकमिंग हियरिंग आने वाली है इसकी, ठीक है। देखिए three point two five E S P provide करता है। मार्केट कैपिटल एट हंड्रेड से अबव की है, मतलब eight hundred six eight billion की मार्केट कैपिटल काफ़ी ज़्यादा है ये, ठीक है। डिविडेंड रेट जो है इनका सेवन पॉइंट टू फाइव परसेंट है, पीई जो है ट्वेंटी वन पॉइंट टेन है। आइए इसकी फाइनेंशियल कंडीशन को अच्छे से समझ लेते हैं। तो जैसे मैंने वैल्यूएशन में मार्केट कैपिटलाइजेशन आपको बताया है कि एट हंड्रेड एट्टी सिक्स बिलियन की है, ठीक है। देखिए इसके नंबर ऑफ एम्प्लॉय जो है पचपन हज़ार से ज़्यादा हैं। शेयर होल्डर भी काफ़ी बढ़ गए हैं पहले के मुकाबले, एट लैख सेवन सिक्स सेवन हैं, ठीक है। देखिए इनका जो बुक प्रॉफिट है वो zero point one five eight five है, तो उसके हिसाब से बहुत कम है। फिफ्टी टू वीक हाई जो है एक सौ उनचास रुपये पैंसठ पैसे और फिफ्टी टू वीक लो जो है वो पचास रुपये है। तो इस हिसाब से कंपनी तो अभी ठीक है कि अपने फिफ्टी टू वीक से ऊपर ही है। बट आइए इसका प्रोफाइल कंडीशंस देख लेते हैं। तो देखिए जो सेक्टर है वो एनर्जी मिनरल से बिलोंग करता है, इंडस्ट्री इंटीग्रेटेड ऑयल प्रोड्यूस करती है, ठीक है। Oil and gas corporation limited जो है वो ग्लोबली एनर्जी होल्डिंग कंपनी है, ठीक है। ग्लोबल में पूरा इसका एक्सप्लोरेशन, डेवलपमेंट और प्रोडक्शन होता है क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस का, ठीक है। तो ये लोग पूरे सेगमेंट में काम करते हैं। देखिए अपने इंडिया में तो है ही है, बाहर की कंट्रियों में भी काफ़ी ज़्यादा है, जैसे रसिया हो गया, कोलंबिया हो गया, वियतनाम हो गया, ब्राज़ील हो गया, वेनेजुएला हो गया, ठीक है। तो वहाँ पे भी ये इनके कंपनी के oil and gas reserve located हैं, ठीक है। तो इस तरीके से कंपनी तो काफ़ी स्ट्रांग है, ठीक है। आइए इसका जो हम लोग एक NEWS निकल के आई थी उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। तो एक अपडेट निकल के आया था कि इन्होंने प्रोसेसिंग जो थी लिम्प की सिक्स मंथ की पीक पे है, ठीक है। इन्होंने काफ़ी कवर कर लिया है मार्च से अब तक, ठीक है। जबकि इसमें प्री कोविड लेवल भी चल रहा था। क्रूड प्रोसेसिंग रिकवरी जो थी वो ट्वेंटी परसेंट हो चुकी है अप्रैल के लो से। रिफाइनरी यूटिलाइजेशन रेट भी हाईएस्ट है इस सिक्स मंथ से, ठीक है। तो इस तरीके से कंपनी इस तरीके से गुड है, ठीक है, अच्छी कगार पे है, मतलब रिकवरी मोड इनका शुरू हो चुका है, ठीक है, क्योंकि धीरे धीरे सब ओपन हो रहा है। आइए टेक्निकल एनालिसिस कर लेते हैं। तो देखिए टेक्निकल एनालिसिस जो बेस होता है हम लोगों का, मोस्ट पॉपुलर इंडिकेटर जो होते हैं उनके ऊपर, मूविंग एवरेज, ऑस्किलेटर और प्रोबिटवल्स पे। आइए तो इसका क्विक रिजल्ट जान लेते हैं। तो देखिए टेक्निकल कॉल जो निकल के आ रही है वो भी सेल की है। तो ये थी मेरे तरफ से आपके लिए ONGC पे एक खबर, जिसके चलते इस पे क्या करना चाहिए वो सब पे हमने चर्चा किया। अगर आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा। Thanks for watching this video.